नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पवनरोडा और आज आपके सामने लेका हैं, संद 2022 का अपडेटर प्लान है चाएगा बहुत सारे लोगों को किनफीजन है की प्लान क्या है, लोग समझ नहीं पा रहे तो आज मैंने सोचा क्यों आप सब लोगों के लिए ऐसी वीडियो बना दूँ सिंपल वे में, जो आप सब लोगों को समझ में आ जाएं बस मैं आपको यही कहना चाहता हूँ, यह जो हैपी हेल्स इंडिया का प्लान है 2022 अपडेटर प्लान जैसे की गॉर्मेंट की गाईलेंट के अकॉर्डिंग इसको डिजाइन किया गया है बहुत सारे लोगों का ने इसके अंदर वर्किंग करी, इस प्लान को बनाने के लिए बहुत सारी चीजे बनी और इतना बहतरीन प्लान, इतना शांदर प्लान, मैं आपको यह बोल सकता हूँ कि डारेक सेलिंग के दुनिया के अंदर यह प्लान आने वाले टाइम में हजारों लोगों के सपने, करोडों लोगों के सपने पूरे करेगा, मैं आपको बोला दा हूँ यूगि यह प्लान हिंदुस्तान के हर उस नागरिक के लिए बनाया गया है, हर उस डारेक सेलर के लिए बनाया गया है कि जो direct seller बहुत भी simple way के अंदर लोगों को ये plan समझा पाए, system समझा पाए, चीजे समझा पाए कि happy health India क्या है तो आज हम discuss करेंगे विस्तार रूप के अंदर happy health India दोस्तों happy health India लूधियाना बेस company है जैसे आपको बता है सन 2015 के अंदर इस company की शुरुवात हुई सबसे बड़ी product range की company है जानि कि हिंदुस्तान के अंदर आज की डिड़ में happy health India के अंदर साड़े 700 से ज़्यादा वो product है जो हिंदुस्तान के हर घर के अंदर लगते हैं जानि कि हिंदुस्तान के वहर उस नागरी की जरूरत है वो product जो कहीं ना कहीं वो बजार से लेता है तो साड़े 700 product हैं आज हमारे पास और ये plan आज market के अंदर काम कैसे करता है उसके उपर हम discuss करेंगे आपको जैसे पता है happy health India के अंदर जुड़ना बिलकुल यासान है registration बिलकुल free है जानि कि मैं ये बोलूं कि ID के कोई भी पैसे आपको देने नहीं है registration आपकी free है और आप अपनी मर्जी से अपने product purchase कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगी कोई बंदिश नहीं है जैसे ही आप happy health India के अंदर जुड़ते हैं आप अपना form fill करते हैं आप अपना KYC update करते हैं आप अपना sponsor ID लगाते हैं तो आपको एक ID number मिल जाता है और आप शुरू हो जाते हैं product को purchase करने के लिए company कहती है आप अपनी मर्जी से कोई भी product purchase कर सकते हो जाने कि happy health India के अंदर जुड़ने के लिए अब अगर आपको rice bran oil चाहिए तो आप rice bran oil ले सकते हैं आपको साबून चाहिए तो आप साबून ले सकते हैं आपको paste चाहिए तो आप paste लग सकते हैं जाने की साड़े 700 product में जो भी product आपको मिलेगा वो सबसे पहले किसी भी company का product जो होता है market में वो MRP होता है मान लेते हैं किसी product का happy health India के अंदर भी जब आप जुड़ते हैं तो आपको product MRP पे नहीं मिलेगा आपको product मिलेगा DP rate पे जानी की आपको DP rate पे product मिलना है और उसका business volume आपको मिलना है इसी परकार categories wise आप कोई भी product को लेकर अपना DP rate के उपर product को लेकर join कर सकते हैं जानी की company कहती है आज आप 10 रुबे का भी product HRC से लेते हैं इस बात को ध्यान से देखना आप 10 रुबे का भी product अगर HRC से लेंगे तब भी आपकी billing DP rate पर ही होगी first company कहती है सबसे पहला point हमारा क्या है यह आपकी DP rate पे billing होती है जानी की आप अपनी मर्जी का कोई भी product DP rate पे ले सकते हो और आपको 800 business volume का product लेना है अपनी मर्जी से आपको 800 business volume का product लेना है और कितने भी time में लेना है जब आपका दिल करे चाहे एक महीने में लेजिए चाहे दो महीने में लेजिए चाहे तीन महीने में लिजिए, चाहे चार महीने में लिजिए, चाहे पांच महीने में लिजिए, जब भी आप अपनी ID पे 800 PB का प्रोड़क्ट ले लेंगे, तब आप इस बुजनस के अंदर eligible हो जाते हैं, आगे भी लोगों को sponsor करने के लिए, आगे भी लोगों को इस plan के ब प्रोड़क्ट प्रचेस किया, आपके पास दो organization खुल जाएगी, ORG1 and ORG2, यह ORG1 है, यह ORG2 है, आप कितने भी लोगों को direct sponsor कर सकते हैं, ORG1 में, और direct sponsor कर सकते हैं, ORG2 में, बड़ा simple सा स्वाल है, कि आपके पास आपनी किसी को sponsor करना है, तो आपके पास option आएगी, कि आप आपने उसे ORG1 में जोड़ना है, तो आप ORG1 में जोड़नेंगे, आपके पास option आएगी, आपने ORG2 में जोड़ना है, तो आप ORG2 में जोड़नेंगी, company की जो पहला benefits आपको मिलता है, वो simple सा benefit मिलता है, आप business रोइंग करते हैं, आप business रोइंग करने के बाद, आपके गुंपली सी कहा दे हमने लिए, अगर आपके टीम में 100 BB की भी पर चेज मैच होती है, जских विवी जा कलको आपके टीम में 1000 BB मैच होता है, तो उसका 12% पैसा आपको 120 सर्वे आजाते हैं, अगर कलको आपके टीम में 100 BB मैच होते है, तो company उसका 12% जानlaim की 1200 प्याप्याएंग परगार कलको एक लांग बीवी मैच होते हैं तो कंपनी आपको 12% के हिसाब से 12,000 पर डिस्टिबूट कर देती हैं यह पहले इंकम है कंपनी की 12% मैचिंग बिजनस जानी की ओरर ऊर्गनेशन वन और उर्गनेशन टू में आपका जितना भी वीक्ली बिजनस मैच होता है आपको उसका 12% मिल जाएगा जितना भी बचा हुआ बुझनस रह जायेगा वो केरी फारवड हो जाएगा माल लेते हैं और्गनेशन 1 में 1,00,000 का बीवी है और और्गनेशन 2 में 50,000 का बीवी है 50,000 का बीवी मैच कर जाएगा और्गनेशन 1 के साथ जो 50,000 रह गया वो पूरे lifetime तक आपका carry forward हो जाएगा पहली income जो हमारे यहां पे मिलती है matching bonus मिलता है और इस income में आप maximum 2,11,000 पे तक weekly पैसा कमा सकते हैं अब हम आते हैं company की जो दूसरी income है weekly वो आपको क्या मिलती है जैसे आपने देखा पहली income में आपको 12% का matching bonus मिलता है चाहे वो है कोई निया person जोड़े निया direct seller product ले या पुराना direct seller repurchase करे जितना भी business volume आपके team में match होगा उसका 12% पैसा आपको मिल जाएगा अब दूसरी income क्या आती है company अपने turnover का 2% पैसा जानी की CTO company अपने turnover का 2% पैसा निकालती है अगर आप पूरे week में जानी की पूरे ख़स्ते के अंदर अगर आप और relation 1 ORG बज में 11,000 का business volume और ORG 2 में 10,000 का business volume करने में काम्याब हो जाते हैं प्लस company turnover का 2% पैसा निकलेगा उस अफ़ते में company का जितना भी business turnover हुआ होगा उसका 2% पैसा company निकालेगी और जिन भी लोगों ने ये criteria पूरा किया होगा उनमें equal distribute कर देगी और ये minimum 1000 पैसे लेकर आपको 1500, 1200, 1300, 1400 किसी के बीच में भी आ सकता है अगर हम 1000 पै भी माल लेते हैं तो आपको लगभग 2200 रुपे की income आ जाएगी जो हिंदुस्तान की direct selling के अंदर only 10,000 पै का business match करने से only 10,000 पै का business match जानी की organization 1 में जा organization 2 में only 11,000 का business volume और 10,000 का business volume आपको 1000 पै कंपने टरनोवर से 12% matching 2200 पै की आपको income आगा दी है और ये एक point बनता है और इसको 80 point का आपको पैसा मिलता है अब हम चलते हैं दोस्तों company की जो तीसरी income है जो भी आपको weekly income मिलती है वो क्या है company कहती है जैसे ही आप ORG1 और ORG2 में पूरे week की अंदर आप ORG1 और ORG2 में अगर आपका business volume 25,000 पै का match हो जाता है इस बात को ध्यान से सुनना मेरे दोस्तों ये business plan पूरे हिंदुस्तान के अंदर पहुत सारे लोगों के dream पूरे कर सकता है अगर कोई भी distributor सिर्फ 25,000 business volume organization 1 और 25,000 organization 2 में कर लेता है तो सबसे पहले 12% का matching income 3,000 पै दी जाती है प्लस इसके लिए company अपने turnover का 10% पैसा फिर ध्यान से सुनने ना company अपने turnover का 10% पैसा निकालती है और इस pool के अंदर डाल देती है और जिसको company ने fix कर दिया है जानी कि 5,000 रुपे कमपनी कहती है हमारा कोई भी distributor अगर सिर्फ पूरे वीक में organization 1 से 25,000 business volume organization 2 से 25,000 business volume कर लेता है तो 12% की matching income प्लस 5,000 पै का company turnover का 10% पैसा 8,000 रुपेया मेरे यारो 8,000 रुपे की income आप ले सकते हैं एक छोटा सा business करके अब अगली income की तरफ हम जाते हैं जो अगली income है company की वो भी matching income weekly income कहते हैं हम उसे भी अगर organization 1 में और organization 2 में अगर आप पूरे हफथे में चाहे आपके परसन हैं चाहे new लोग जुड रहे हैं चाहे old लोग plan कर रहे हैं बिजनस वॉलियम परचेज कर रहे हैं अगर पूरे हफ़ते में एक लाग बीस अजार बिजनस वॉलियम और एक लाग बीस अजार बिजनस वॉलियम और इसका एक पॉइंट बना देती है अगर आपके पास दो लाग चालिस अजार बिजनस वॉलियम और दो लाग चालिस अजार बिजनस वॉलियम और दो लाग चालिस अजार बिजनस वॉलियम और आपके 10 पॉइंट हो जाएंगे अगर यही business volume एक करोड़ बीस लाग बन जाता है तो आपके पास सो point हो जाएगी जो point की value निकलेगी 5% के हिसाब से company उनमें जिसके पास भी जितने point होगे उनमें equal distribute कर देगी अगर मेरे पास 2 point है और company की value 6000 पे निकली है तो मिनको 12000 पे आ जाएगा अगर मेरे पास 10 point है और company की value 6000 पे है तो मुझे 6000 पे आ जाएगा यह चार income हम weekly देते हैं business volume plan के अंदर अब हम चलते हैं company के monthly plan की तरफ दोस्तों अब हम बात करते हैं एच अचे के monthly plan की जैसे हमने पहले weekly plan की बात्चित करेगी अब हम बात कर रहे हैं monthly plan की वह इंक में 5% से लेके 15% performance bonus जिसको हम difference bonus बोलते हैं यह कैसे आएगा यह पहले की तरह ही आएगा इस business को लेने की आपके जितने भी direct sponsor है चाहे वह दो है तीन है चार है पांच है मां लेते हैं 200 business volume इदर आया 300 business volume इदर आया 400 business volume इदर आया जाने की company का दो प्रस तीन 500, 400, 500, 1400 business volume हो गया तो company कहती है हमारा पहला जो है अगर 1000 पे का business volume आपके group में आता है तो आपका level 5% हो जाएगा इसी परकार जुड़ते करम में अगर यह अगले महीने में टीमें और बड़ी हो जाती हैं यह सब लोग मिलकर काम करते हैं अगले महीने में अगर 9,000 business volume और आजाता है और टोटल 10,000 business volume हो जाता है तो आपका level 10% हो जाएगा इसी परकार अगर टोटल 21,000 का business volume आपके group में आजाता है तो आपका level 15% हो जाएगा इस तो हैचेज़े के अंदर performance bonus के नाम से जाना जाता है मेरे दोस्तों जो business आप पर week में कर रहे हैं वो business पर week में तो आपको payment मिली ही रही है जो आपकी commission बनती है प्लस वो ही business आपका monthly business में भी count होता है monthly business के अंदर भी same वो ही दो organization आपकी ORG1 and ORG2 ध्यान गतना में है यारो ORG1 और ORG2 में आप कितने भी direct लोगों को business के अंदर join करवा सकते हैं चाहे organization 1 में just direct sponsor होगे आपके चाहे organization 2 में just direct sponsor होगे चाहे दो-दो sponsor होगे या एक-एक sponsor होगया आप कितने भी लोगों को direct sponsor करवा सकते हैं organization 1 और organization 2 में company कहते हैं अगर पूरे मन्थ में जो भी business आप जुड़ता आ रहा है फिर इसकीज को ध्यान से सुनना जो भी business आप पर भी करते चले जा रहे हैं वो पूरे मन्थ के लिए भी जुड़ता जला जा रहा है अगर organization 1 में साथ हजार business volume और organization 2 में साथ हजार business volume आपके direct sponsor के दवारा आपके जितने भी direct sponsor हैं उनके दवारा अगर साथ हजार business volume organization 1 में और साथ हजार business volume organization 2 में आ जाता है तो company अपने turnover का 5% पैसा निकालेगी मेरे यारो 5% पैसा निकालेगी और इसमें car fund के रूप पे आपको ये पैसा car fund के रूप में साथ हजार पे का एक point बन जाएगा और इसकी maximum capital जो है वो 10 point की है जानी कि अगर आपके पास 1,20,000 point हो जाते हैं तो आपके पास 2 point आजाएंगे अगर आपके पास 1,80,000 हो जाते हैं तो आपके पास 3 point आजाएंगे अगर इसी परकार आपके पास 6,00,000 point हो जाते हैं तो आपके पास 10 point आजाएंगे maximum 10 point का benefit आप car fund में ले सकते हैं अगली जो income है वो same income है house fund अजीवल अब company अपने turnover का 3% पैसा निकालती है जो भी direct seller धाई लाग business volume और धाई लाग business volume और धाई लाग business volume वी एक point line करती है अगर लिजाती है अगर किसी के पास 5,000,000 का business हो गया तो इसके बास 2 point हो जाएंगे अगर किसी के पास 10,10,000,000 का business हो गया तो company कबाद 4 point हो जाएंगे अगर किसी का 25,25,000 का business लिम हो गया तो इसकी भी Потом किपिंग हैべर आपको बता रहा हूं organization 1 में और organization 2 में जितने भी आपके direct sponsor है minimum 3 direct sponsor से आपको जै business आना जाये maximum कितने भी direct sponsor से business आता है कोई problem नहीं मिनियम Weber आपको जै business आना चाहिए 20,000,000 business volume organization 1 में और 20,000,000 business volume organization 2 में आता है तो company अपने turnover का 3% बैसा निकाल दी है equal point बना जती है और 10 point की value आपको जी जाती है इसके बाद अगर यही business आपका 10 lakh business volume organization 1 में आ जाता है और 10 lakh business volume organization 2 में आ जाता है तो company अपने टरनोवर का 2% पैसा निकालती है और उसके भी 10 point बना जती है और एक point की value जो भी निकलेगी company टरनोवर से आपको equal distribute कर दी जाती है इसी परकार अगर 25 lakh business volume organization 1 में और 25 lakh business volume organization 2 में आ जाता है तो company अपने टरनोवर का 1% पैसा निकालती है और जितने भी लोग हैं 10 point की gaping मना जती है उसके अंदर वो equal distribute हो जाता है अब अगली income की तरफ हम लोग चलते हैं अब company क्या लेती है company कहती है आपने जैसे अपनी ORG 1 और ORG 2 में जितने भी डारेक्ट लोगों को business में join कराया है अपने चाहे वो organization 1 में है और चाहे और organization 2 में है company कहती है उन में से किसी भी चार्ट sponsor में 2 lakh business 2 lakh business 2 lakh business जानी की आपके डारेक्ट चार्ट sponsor वो चाहे organization 1 में हो चाहे वो organization 2 में हो अगर आपके डारेक्ट चार्ट sponsor 2-2 lakh का business volume पूरे महीने में करने में काम्याब हो जाते हैं तो company अपने टरन वरगा 2% पैसा निगालती है और जितने भी लोगों ने ये किया होगा उसका एक point बना देती है और इसकी कोई भी point की capping नहीं है अगर आपकी 4 direct generation में 2-2 lakh business volume आ जाता है तो आप company के 2% के हकदार हो जाते हैं एक point के value निकल दिये है अगर आपके बाद 2 point है तो आपको 2 point के बैसे आ जाएंगे अगर आपके बाद 100 point है तो आपके बाद 100 point के बैसे आ जाएंगे इसी प्रकार company अपनी organization 1 और organization 2 में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 direct sponsor से अगर आप 2-2 lakh का business करने में काम्याब हो जाते हैं company अपनेटर नमर का 2% पैसा निकालती है और जितने भी लोग होंगे उनमें equal distribute कर जाती है अगर आपके बाद 1 point होगा तो 1 point के बैसे अगर आपके बाद 10 point होगे तो 10 point के बैसे अगर आपके बाद 100 point होगे तो 100 point के बैसे यह है जोस्तों Happy Health India का updated plan जिसमें company अपने टर्नोर का 95% पैसा business volume का transfer कर दी है अपने direct seller को तो थाँ है है तो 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 जिसके बारो नापके आपके मादो आपके बाते है kept.